तो यार घर पे वीडियो बना बना के बोरो गया था आज जो जब थोड़ा आउट दोर सूट करता हूं तो आज आया हूं एक पार्क में और काफी टाइम से वर्काउट नहीं किया था तो आज यहां पे वर्काउट करूँगा बोडी बेट एक्सराइज करूँगा ज्यादा पे वोसंब्याज बहुत बढ़िया है और यह कुछ फैंस आई हुए है चाचा तो अब आया हूं पार्क में और देख लेता हूं वर्काउट के लिए क्या क्यूप्मेंट है यहां पे तो पहले इस पार्क का एक जाजा ले लेते हैं और जैसा कि आपको पता कि आजकल जीम बात है तो वर्काउट तो करना ज़रूरी है और अभी बज़े है तो जब जागो तभी सवेरा तो उदर है कुछ उप्रिप्मेंट करते है वहां पे वर्काउट जी आंटियों की फैवरिट मशीन यह समझ से बाहर है यह बहुत बढ़िया चीज है यहां पे जिनको भी ट्रक चलाने की प्रेक्टिस करनी है वह यहां पे पर सकते हैं यह भी समझ से बाहर है क्या यह यहां पर लगा सकते हैं बट मैं तो नहीं लगाता हूं अजकर तो चली है वर्क उट सुरू कर लेते हैं और उससे बहले कर लेते हैं थोड़ा वर्म अप बाइस सब देख रहे हो यह यह अंकल अंटियों वाला वर्म मत किया अगरो कि वोक कर लेते हो तो जाते ही कई बंदे तो वह देखता हूं कि जिम में जागते ही जंपिंग जैक हो सब्सक्राइब करने लगते हैं बहुत गलत चीज है वह बोर्म आपने बहुत ही सिंपल गरना है ज्यादा इप्रेक्ट नहीं डालना है बोड़ी पर डायनमिक स्टैचिंग करना है तो ज्यादा कुस्तों है कि वर्क आट करते ही बहुत भयानक लेवल का पामप आजया यह बट यहाँ पर dips बहुत अच्छे हो सकते हैं और उसके बाद मैं pull up के लिए देखूँगा कि pull up कहांपे कर सकता हूँ तो side pull up वहाँ पर मैं कर सकता हूँ, वो हम बाद में check करेंगे, पहले यहाँ पर मैं dips लगाता हूँ और देखूंगा कितने डिप्स लगाँगा क्योंकि वर्काउट बहुत टाइम बाद कर रहा हूं बैक इंजरी के वज़ से स्टेंथ पिल्कुल जीरो रखी है तो ट्राइ करता हूं कितने कम से गम एक सेट में टैन तो लगाने की कोशिज करूंगा या फिर उससे ज्यादा देखते हैं ट्राइगरते हैं तो पहले दस लगाने कोशिज करता हूं अच्छा बड़ा बड़ा करती है तो वरकाउट वोडने का यह बड़ा साइड पैल्कूल जीरो दाती है तो अब भी किन लगाए थे अभी ट्राइ करता हूं ट्वण्टी गाऊंगा लगाने का ट्राइगरूँए जिन से बाहर वरकाउट करने का मज़ा ही कुछ हो रहे हैं तो अबने आपको अभी ट्राइगर दिया था तो कि मैंने करती हैं बट मुझे यह नहीं पता लग रहा कि मैं सही कर रहा हूं या अफ्री कर रहा हूं कि हम अपने आपका ठीक नहीं करते हैं तभी हमें कोज की हैं तो अभी 20 लगाए है बट अब भी मुझे लग रहा है कि मैं 10 ही लगा पाऊंगा देखता हूं कि देने लगा जबता हूं अब अपने आपको चैलेज देना शिको अगर आपको अच्छी बोडी बना रही है तो अपनी बूरी को चैलेज दो अपने अब को चैलेज दो बिल्कुल सेफ मत कहला करो ठोडा अच्छा वरगण दपरो और अच्छे त्रीके से करो च्रीके से गरो तो भी 40 तक में डिप्स लगा तक हूं और इस से थे में मैक्स तुलाओं जितने भी लगा सकता हूं कि तक मैं डिप्स कर चुगा हूँ और मैंने आपने आपको 100 तक का टार्गेट दिया है 100 में कम्प्लिट करूँगा है तो अभी 60 हो चुके है 40 अभी बाकी है तो ट्राइ करूँगा कि दो सेट में उनको कम्प्लिट करूँ तो देखता हूँ यह होंगे भी अभी 20 का टार्गेट दिया था 20 कम्प्लिट किया है 20 और लगाने पूरे 100 हो जाएंगे पैक की चोट के बाद स्ट्रेंद जीरो बोडी जीरो हो गई है तो अभी सुरू से सुरू करने का टाइम है दुबारा से साड़े करना है अब सब्सक्राइब दुबारा से बोडी बनानी है दुबारा से स्ट्रेंथ वही वापिस लेके आनी है तो टाइम लगेगा थोड़ा बट हो जाएगा लोग फेल होने से बहुत डरते हैं इसलिए वह ट्राइब भी नहीं करते कि उनको डर रहता है कि वह फेल ना हो जाए जिस दिन यह डर आपके अंदर से निकल गया आप लाइफ में कुछ भी पा सकते हो कुछ भी हासिल कर सकते हो तो ट्राइब करना कभी ना सोड़े आई तो डिप्स के बाद अब मैं पुछ लगाऊंगा ट्राइब करूँगा कि पुक्रण होंगे या नing होगे क्योंकि बहुत टाइम हो गया वर्रक आउट किया ही नहीं है तो देख लेते हैं कितनी जान बाकी है ट्राइब करते हैं पुसप्स तो पुसप्स के लिए यह वाली जगह बैटर रहेगी, यहां पर अच्छे पुसप्स हो सकते हैं, मौसम भी बहुत अच्छा है, दूप निकली हुई है तो अभी कर लेते हैं पुसप्स, काफी टाइम होगे कि यह नहीं है, तो ट्राइ करते हैं कितने हो सकते हैं तो वर्काउट जोने से आपकी हालत क्या हो सकते हैं, वह आपको दिख लिए पंदरा पुसप्स की हैं, और पंदरा पुसप्स में ही अपना जो बोडी बेट है, वो पोच ज्यादा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि किसी ने मेरे उपर एक्स्टा वेट रख दिया हो, तो बह जो टार्गेट दिया है, वो कंप्लीट गरवा, पंदरा पुसप्स के बाद ही ऐसे हो रहा है कि मैं ब्लैक आउट हो जाओंगा, काफी डिफिकल्ट लग रहे हैं तो अभी लेखता हूं कितने लगा पाऊंगा, ट्राई करता हूं वर्फिकल्ण प्रम्राब चाहते हैं, तो अब करहा हूं बोल्ट स्कूल एक्सरसाइज करना बोल्ट इपिगलग है, जिमे जाके वेट हम उठा लेते हैं, बड़ एसल जो चीज है, असल जो स्टरेंद है, वो यहां बदा लगती है, ति आप में किफनी स्टरेंथ हैं। वेट उठाना सब कुछ नहीं होता अगर आपना बोडी वेट ने उठा सकते तो आपका जीम जाके वेट उठाना उसे कोई फैदाने उस उठानेगा है तो बहें 100 पुसर्स कम्प्लीट हो गए हैं और जो मैंने अपनेअ को तार्गेट दिया था वह मैंने कम्प्लिट कर लिया है धीरे-धीरे से ही पट कम्प्लिट कर लिया धीर धीर करते रहा हो जाएगा सब कुछ घिस तो वह पतल लगाओंगा तो मैं पूलप यहां पर ट्राइ करूँगा ज्यादा हइट नहीं है इसकी पुसप्स लगाने के बाद चैस्ट में बहुत अच्छा पंपा है तो पूलप का तो मैंने अपने हमको कोई टार्गेट दिया नहीं पता नहीं हो पाएंगे नहीं हो पाएंगे इसलिए कोई टार्गेट दिया है नहीं है क्योंकि बोड़ी बेटी बहुत जादा हो गया है सायद मेरे से एक भी ना हो बट ट्राय जरूर करूँगा देखता हूँ कितने कर पाऊँगा तो पुलस तो यार मैं 15 20 कर पाया हूँ बट आज मुझे शिखने को मिलाए कि बोडी बेट एक्सराइज कितनी जरूरी है जिम में जागे हम इतना वेड उठा लेते हैं बट अगर बोडी बेट एक्सराइज नहीं करते तो क्या फाइदा तो आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो इस वीडियो का लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में बोलाइब कीजिए इस में लाइब कीजिए प्याइब कीजिए